जैसा कि आप देख ही रहे हो कि लॉ सबके काम आता है तो यहाँ है पाँच लॉ के कुछ ऐसे टर्म जो पढ़ते सब है, पर समझते कुछ है। पहला है कन्विक्ट। मान लो किसी क्राइम में अगर आपको पकड़ा जाए और कोर्ट ये डिक्लेयर करे कि हाँ आप गिल्टी हो, अगर आपको अपराधी डिक्लेयर कर दे तो उसे कन्विक्ट कहते हैं। वहीं अगर उस क्राइम में कोर्ट ये डिक्लेयर करे कि आप इनोसेंट हो, मैं तो मान ही रही थी, अगर आपको निर्दोष डिक्लेयर कर दे, बरी कर दे तो उसे अक्विट कहते हैं। तो अगर आप गिल्टी हो तो कन्विक्ट, वहीं इनोसेंट पाए जाते हो तो अक्विट। इसके बाद किसी भी वेडिंग या पार्टी अटेंड करने के लिए जैसे हमें इनविटेशन मिलता है, वैसे ही कोर्ट को अगर किसी केस में आपको बुलाना होता है तो वो एक नोटिस इश्यू करते हैं, जिसे समन्स कहते हैं। अब ये समन्स इश्यू करने के बाद भी अगर आप कोर्ट उपस्थित नहीं होते हो, तब फिर कोर्ट वारंट इश्यू करता है, जिसमें पुलिस या किसी फोर्स के थ्रू आपको कोर्ट लाया जाता है। लास्ट है बेल। बेल मतलब जमानत। तो अगर किसी अक्यूज को टेम्पररीली रिलीज़ करना होता है कैश डिपॉजिट करके या बॉन्ड के थ्रू, तो उसे बेल कहते हैं।